इस पिछले वीडियो में हम मैंने डिस्कस किया था कि गूगल के नंबर वन पेज पर रैंकिंग करने के लिए क्या क्या फैक्टर होते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने पूरा रिपोर्ट आपको दिखाया था। अगर अभी तक वो वीडियो से आप अनजान है तो मेरे चैनल पर जाइए और यहाँ देखो, मैं सोच रहा हूँ कि गूगल पर क्या क्या रैंकिंग करने में ऐसे ऐसे फैक्टर मैं बताने वाला हूँ जो गूगल की रिपोर्ट में काफ़ी लोग पब्लिक किए हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती है जो आज के समय में लोग सिर्फ ये सोचते हैं ब्लॉग बना लो, आर्टिकल लिखना शुरू कर लो, एडसेंस अप्रूवल होने के बाद अर्निंग करना स्टार्ट कर दोगे और हमारी वेबसाइट जब तक रैंक नहीं करेगी, गूगल के सर्च इंजन के लिए ऑप्टिमाइज नहीं होगा, तो हमारी वेबसाइट पर कोई भी ट्रैफिक नहीं आने वाला है। या फिर कुछ दिन तक अगर ट्रैफिक आ भी जाता है तो हम ज़्यादा तक सफिशिएंट टाइम तक अगर सर्वाइव नहीं कर सकते हैं, रैंकिंग पोजीशन हमारा गिर ही जाएगा। तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि भाई पूरे प्लेलिस्ट बनाऊँ और आप लोग को डिटेल्स में बताऊँ, क्योंकि एक एक पॉइंट समझाना काफ़ी मुश्किल है एक वीडियो में। तो मैं पूरे प्लेलिस्ट बनाऊँगा, हर एक वीडियो में मैं आपको बताऊँगा पार्ट बाई पार्ट कि और भी क्या क्या इंपॉर्टेंस है। तो मैंने पिछले वीडियो में बनाया था, इसमें काफ़ी लोग इंटरेस्टेड दिखाए थे। थैंक यू सो मच, आप लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं कि भाई गूगल का नंबर वन पेज में रैंकिंग करने के लिए क्या क्या हमें करनी चाहिए। जैसे यहाँ पर देखो वो 1.3 के लोगों ने देख लिया, लगभग 1300 लोगों ने देख लिया है। तो बाकी का जो प्लेलिस्ट है यहीं पर मिल जाएगा, देखोगे सर्च करोगे मेरे चैनल पर, उसके बाद प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना है how to rank on Google, वहाँ पर आपको मिल जाएगा सभी वीडियो। तो सबसे पहले क्या करना है, दो चीज़ें मैंने आपको बताया था, बैकलिंकों का रिपोर्ट पूरा अगर नहीं पढ़े तो भाई फर्स्ट वीडियो अगर आपको देखना चाहिए, क्योंकि उसमें डिटेल में बताया हूँ। मैंने फर्स्ट पार्ट में आपको ये भी बताया था कि टोटल जो है तेरह पॉइंट्स होते हैं, तेरह इस स्टेप होते हैं जो फॉलो करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जिसमें मैंने दो स्टेप बता दिया था। उसके बाद वीडियो काफ़ी लंबी हो गई थी, तो मैं यहाँ पर सोचा कि मैं इस वीडियो में मैं कवर करूँगा कुछ स्टेप्स को, और आगे आने वाले रिमेनिंग में भी मैं सारा स्टेप्स को बताऊँगा कि गूगल के नंबर वन पेज पर रैंकिंग करना है तो क्या क्या ज़रूरत है। भाई देखो मैं पूरे डिटेल में बताता हूँ, पूरे अच्छे से आपको समझाता हूँ, तब जाकर आप, आपको क्रिस्टल एंड क्लियर होगा। तो सबसे पहले ना दो अगर स्टेप अगर देख ली हो तो थर्ड स्टेप से मैं शुरू कर ले रहा हूँ कि मॉनिटर योर टेक्निकल एसईओ। अब टेक्निकल एसईओ में क्या क्या होता है वो भी मैं बताऊंगा। तो देखो 90% लोग ये बोलते हैं जो बैकलिंकों का रिपोर्ट है, रिसेंटली मैं पब्लिक किया हुआ रिपोर्ट है, तो बिल्कुल अपडेटेड है, आप एक बार चेक कर लेना। अगर आप फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वो आपको देख लेना पड़ेगा। तो काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि भाई टेक्निकल एसईओ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा गूगल में रैंकिंग कराने के लिए, तो ये ऐसा नहीं है। ये मतलब बोल रहा है कि भाई ऐसा नहीं है, अगर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन से अगर साइट को रैंकिंग कराना चाहते हो तो आपको इसके ऊपर में भी पे अटेंशन करना चाहिए, इसके ऊपर में भी ध्यान देना चाहिए। अब टेक्निकल इशू में क्या क्या आ सकता है, तो इस पर जैसे मैं क्लिक किया तो इस तरीके से देखो इन्होंने काफ़ी लंबा चौड़ा रिपोर्ट पब्लिक कर रखा है टेक्निकल एसईओ के बारे में भी, वो क्या क्या है। जैसे देखो क्रॉलर एंड इंडेक्सिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है क्रॉलर एंड इंडेक्सिंग का, जिसमें डुप्लीकेट कंटेंट भी शामिल होता है। उसके बाद देखो एक्सएमएल साइट मैप अगर आप गलत जनरेट करोगे तो ये भी काफ़ी ज़्यादा फैक्टर करता है अगर आपकी साइट, साइट में अगर गलत से जनरेट करोगे। उसके बाद स्ट्रक्चर डेटा अगर नहीं बनाओगे, जिस तरीके से गूगल की रिक्वायरमेंट है स्ट्रक्चर डेटा से, जैसे स्निपेट्स अगर जनरेट करना है गूगल में स्निपेट्स की रिक्वायरमेंट है, तो उस टाइप से अगर आर्टिकल नहीं जनरेट करोगे तो भाई कैसे गूगल में रैंकिंग मिलेगा।
उसके बाद एच आर एफ लैक्स, इसके बारे में अलग से डिस्कस करेंगे। और बहुत सी चीज़ों जो टेक्निकल एसईओ में आता है, जैसे आप स्पीड वगैरह भी टेक्निकल एसईओ में भी आता है, तो काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है। साइट में स्पीड भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है गूगल के नंबर वन पेज में रैंकिंग करने के लिए। टेक्निकल इशू को इन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, थ्री थिंग्स इन्होंने देखा है। सबसे पहला ना मोबाइल ऑप्टिमाइज होना चाहिए। 2024 के अंदर में ना अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग मोबाइल यूजर यूज कर रहे हैं, आपके साइट को खोल रहे हैं, तो मोबाइल के लिए हंड्रेड परसेंट ऑप्टिमाइज होना चाहिए, बिल्कुल ग्रीन सिग्नल होना चाहिए, मोबाइल के लिए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगर कोई ऐसा भी टेम्पलेट डाल रहे हो तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए। उसके बाद देखो, अगर आप देखो अगर आपकी मोबाइल फ्रेंडली नहीं है तो चेक करना चाहते हो कि अगर आपकी वेबसाइट मोबाइल फ्रेंडली है या नहीं, तो डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक करना, मोबाइल फ्रेंडली का एक खुल जाएगा। गूगल खुद एक टूल दिया है मोबाइल फ्रेंडली को टेस्ट करने के लिए, देखो तो इस पर फ्री ऑफ कॉस्ट आप टेस्ट कर सकते हो। आई होप काफ़ी लोग इसको टेस्ट किए होंगे तो उसको याद होगा, नहीं तो डायरेक्ट गूगल में आप सर्च करना मोबाइल फ्रेंडली टेस्ट, तो ये वाला देखो वेबसाइट आ जाएगा, गूगल के ऑफिशियल है, तो इसको चेक कर लेना। और जैसे ही चेक करोगे तो यदि आपकी साइट मोबाइल फ्रेंडली होगा तो इस तरीके से दिख जाएगा और ग्रीन दिख जाएगा, your page is mobile friendly इस तरीके से दिख जाएगा। और यदि नहीं है तो आपको यहाँ पर देखोगे फिक्स करने की जरूरत है एज सुन एज पॉसिबल, इस तरीके से दिख जाएगा your page is not mobile friendly, तो ये चीज़ से दिख जाएगा। उसके बाद वार्निंग वगैरह दिखने लगेगा, तो ये चीज़ हो जाती है। और ये बैक जो बैकलिंको डॉट कॉम है, ये जो यहाँ पर है प्लेटफॉर्म, एक खुद बता रहे हैं कि भाई इस चीज़ को ना सबसे पहले जल्दी जितना जल्दी हो सके इसको फिक्स करो, क्योंकि 2024 के अंदर में ये चीज़ सबसे ज़्यादा मैटर करेगा। हर एक लोग अगर डिवाइस से ही मोबाइल फ़ोन से ही आपकी साइट खोलेंगे, लेकिन उतने अच्छा से बिल्ड ऑप्टिमाइज नहीं है, जल्दी खुलेगा नहीं, तो दिक्कत होगा ही, वो बेसिकली बात है। और इसमें देखो लोडिंग स्पीड है ना, वो भी मैटर करता है। ये भी बताया है कि लोडिंग स्पीड भाई बहुत ज़्यादा मैटर करता है साइट को रैंकिंग कराने में। इस चीज़ का प्रूफ गूगल के खुद एक दिया है कि गूगल ने खुद 2018 में एक अपडेट निकाला था कि रैंकिंग करने में ना अगर पेज स्पीड अच्छा रहेगा तो जल्दी रैंक होगा, क्योंकि मोबाइल ऑप्टिमाइजेशन भी करवा रहा है, तो ऑब्वियसली बात है कि आपकी वेबसाइट का पेज स्पीड काफ़ी अच्छा होना चाहिए। यदि आपको ये भी कंफ्यूजन है कि हमारी वेबसाइट का पेज स्पीड सही है या फिर नहीं है, तो उसके लिए देखोगे web page test dot O R G पर चले आना है। फ्री टूल है, कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई आपको चार्ज नहीं देने की जरूरत है। और आपको पता चल भी अगर टेक्निकल इशू होगा डोमेन के अंदर में तो ये पता चल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर जाकर चेक कर लेना कि आपकी वेबसाइट का पेज स्पीड कैसा है। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करता है गूगल में रैंकिंग करने के लिए। ये सब चीज़ें पॉइंट हो ना, एक एक पॉइंट आपको कोई डिस्कस नहीं करता है, सिर्फ दस पॉइंट बता दिया, अपना एसईओ सही करो, पेज स्पीड सही करो और ये सब सही करो भाई, और आपको कोई बताएगा नहीं, गाइड नहीं करेगा कि कहाँ पर एग्जैक्टली मुझे चेक करना है कि हमारी पेज स्पीड सही है या फिर नहीं है। तो ये सब चीज़ों को मैं आपको गाइड कर रहा हूँ। बड़ी बात है कि फ्री ऑफ कॉस्ट है तो ऑब्वियसली बात है, जाकर चेक करो। देन टेक्निकल इश्यू में एक चीज़ और कवर किया जो मुझे भी यहाँ पर लगता है कि ये चीज़ होना चाहिए। देखो क्या होता है ना कि जब भी सर्च कंसोल को ओपन करते हो कोई भी वेबसाइट में, तो इंडेक्स में जाती हो और वहाँ पर देखते हो तो कई बार पेजेज हमारा इंडेक्स नहीं हो पाता है, जिसमें देखो नोट फाउंड आता है, पेज भी रीडायरेक्ट आता है, क्रॉलर करंटली नोट इंडेक्सिंग आता है, रोबोट डॉट टी का इशू आता है, बहुत चीज़ें आती है बाई रोबोट डॉट टी ये सब चीज़ें आता है। तो ये चीज़ को चेक कर लेना। यहाँ पर भी इन्होंने यही चीज़ कवर किया है। सबसे पहले कवरेज था, तो कवरेज को में देखोगे या फिर अब पेजेज भी है, काफ़ी सर्च कंसोल अपडेट हो चुकी है, तो पेजेज में देखोगे, जैसे मैं दिखा देता हूँ, जैसे नोट फाउंड पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ देखोगे मेरा जो साइट है संदीप हब डॉट इन है, इसमें 29 पेज इफेक्टेड दिखा रहा है। तो ये चीज़ सबसे ज़्यादा बेटर करता है एक गूगल में रैंकिंग कराने के लिए। हालांकि मैंने तो इस साइट को ना नॉर्मली बना रखा है, ज़्यादा इसमें काम धाम करता नहीं हूँ, तो ऑब्वियसली बाहर से थोड़ा सा आएगा, लेकिन एक बार आपको चेंज कर लेना है। ठीक उसी तरीके से ये भी बताया कि इंडेक्स ब्लॉकेड हो जाती है कई बार रोबोडॉक टी एस टी के द्वारा, तो ये भी चीज़ की चेक कर लेना है। अगर ग्रीन है काफ़ी हद तक तो सही है, लेकिन अगर आप यहाँ इस तरीके से सिंबल दिख रहा है तो ये चीज़ को चेक कर लेना है, क्योंकि ये वैलिड वार्निंग होता है और एक एरर है, तो इसको फिक्स करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस रिपोर्ट के लास्ट में इन्होंने ये भी बताया है कि यदि आपको वार्निंग ग्रीन कलर का है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये फिक्स कर सकते हैं। लेकिन यही अगर वार्निंग रेड कलर में दिखा रहा है, ये रिकमेंडेड कर रहे हैं कि भाई इसको फिक्स कर लो जितना जल्दी हो सके, तो इस तरीके से आपको वार्निंग रेड में आ जाएगा। तो रेड में आएगा तो फिक्स करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आपको ऑरेंज में भी है, ग्रीन में है तो उतना ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ऑरेंज में है या फिर रेड में जा रहा है तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर ध्यान दो और टेक्निकल एसईओ को सही करो। टेक्निकल एसईओ में एक चीज़ और बताई है, अगर अपनी साइट को वर्डप्रेस के ऊपर में बना रखा है तो वहाँ पर योस्ट प्लगइन होती है, उसको यूज करो। योस्ट एसईओ प्लगइन होता है, इससे क्या पता चलता है, आपका टेक्निकल एसईओ पता चल जाता है, एसईओ को एनालाइज कर सकते हो, वेबसाइट में क्या दिक्कत आ रही है वो भी चीज़ को सही कर सकते हो। उसके लिए सेटिंग में जाना है और फीचर में जाना है और ये सब चीज़ों को ऑन कर देना है, जिससे एसईओ रियलाइज हो जाएगा, रीडेबिलिटी पता चल जाएगा और कोई भी दिक्कत होगी साइट में तो भी पता चल जाएगा। फोर्थ स्टेप में इन्होंने बताया match your content to search intent. अब सर्च इंटेंट क्या है उसके अनुसार आपकी कंटेंट मैच कर गया तो ऑब्वियसली बात है कि रैंक करेगा। ये चीज़ को मैं भी मानता हूँ। ऐसे ऐसे चीज़ें इन्होंने कवर किया है ना जो मुझे भी मालूम नहीं है और कुछ चीज़ों मुझे भी मालूम है, तो मैं दोनों चीज़ों को कंप्लीट करके आपको बता रहा हूँ और साथ में दिखा भी रहा हूँ कि कहाँ पर क्या सेटिंग होती है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है सेटिंग करना और काफ़ी उसको फिक्स करना जरूरी है। अब भाई देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती है कि सर्च इंटेंट के अंदर में आता क्या है, तो भाई लोगों का क्यूरीज है वो सोल्व कर पा रहे हो या फिर नहीं सोल्व कर पा रहे हो, अपने ब्लॉग में आर्टिकल में डाले हो या नहीं डाले हो, ये सर्च इंटेंट में आता है। अब सर्च इंटेंट में कैसे आता है, क्या आती है, वो भी चीज़ मैं दिखाऊंगा। सबसे पहले दो इन्होंने स्क्रीनशॉट दिखाया है जो आपको उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन नीचे आ जाते हैं। उसके बाद देखो इन्होंने पूरे रैंकिंग से बताया है कि सर्च इंटेंट कितना जरूरी है, पूरे चीज़ों को इन्होंने एक्सप्लेन किया है। जैसे अगर सर्च इंटेंट अगर आपकी साइट का सही रहेगा तो रैंकिंग करेगा, अगर ख़राब रहेगा तो ड्रॉप कर जाएगा। अब इन्होंने बताया कि सर्च इंटेंट में एग्जैक्टली क्या क्या आता है, जैसे गूगल क्या क्या, गूगल की जो क्राउलर है क्या क्या वो आइडेंटिफाई कर पाता है, तब जाकर आपकी जो ब्लॉग है उसको रैंकिंग डिसाइड कर पाता है। अगर आप ब्लॉगर हो तो पता ही होगा कि थ्री टाइप का इन्फॉर्मेशन होता है, थ्री टाइप का कीवर्ड होते हैं, एक इन्फॉर्मेशनल कीवर्ड, एक नेविगेशनल कीवर्ड और एक होता है कमर्शियल कीवर्ड। तो सबसे पहला जो होता है इंफॉर्मेशनल कीवर्ड, इसके अंदर में ना हाउ टू या फिर हाउ भाट ये सब चीज़ों से स्टार्ट करते हैं लोग सर्च करना। जैसे आपने भी सर्च किया top best laptop for gaming, top best company for tech, ये, ये सब चीज़ों को सर्च करते हैं तो भाई इंफॉर्मेशनल कीवर्ड है। और इसमें आपको डायरेक्ट जानना है, कंपनी के लिस्ट के बारे में जानना है कि टॉप कंपनी क्या क्या है। अब इसके अंदर में भाई पैराग्राफ डालोगे तो कैसे काम चलेगा। अब मैं एक एग्जांपल समझाता हूँ, आप लोग को सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर गया और मैं सर्च करता हूँ टॉप बेस्ट जैसे मैंने सर्च किया top best school in Delhi. अब भाई मुझे इंटेंशन ये है कि भाई लिस्ट चाहिए कि कौन कौन से बेस्ट स्कूल है, तो देखो लिस्ट आ गई है, जितना बढ़िया बढ़िया स्कूल है सभी का लिस्ट आ गया है। अब इसके अंदर में ना आप लिखना स्टार्ट कर दोगे, पैराग्राफ डालना शुरू कर दोगे, जैसे अगर इसके अंदर में आप पैराग्राफ शुरू कर दोगे अपने ब्लॉग में जो भी चीज़ डालोगे तो भाई कैसे रैंकिंग मिलेगा। ऑब्वियसली बात है कि आपको रैंकिंग नहीं मिलेगा क्योंकि आपने पैराग्राफ डाल रखा है और यहाँ पर ज़रूरत है ये पॉइंट वाइज की ज़रूरत है या फिर नंबरिंग वाइज की ज़रूरत है। तो ये चीज़ों को सबसे पहले आपको देखना है क्योंकि ये इन्फॉर्मेशनल है और आपको यूजर डायरेक्ट जानना चाहता है आपके ब्लॉग से कि क्या क्या जो जैसे कोई भी कीवर्ड है उसके बारे में और भी क्या क्या चीज़ें होती है। जैसे मैंने भी दिखाया कि top best school in Delhi, अब जो जो बेस्ट स्कूल है उसका लिस्ट आना चाहिए, ना कि कोई पैराग्राफ आना चाहिए। उसके बाद इन्होंने बताया नेविगेशनल, इसमें बैकलिंक को कॉन्टैक्ट या फिर कोई भी चीज़ होती है जो डायरेक्ट सर्च किया जाता है। जैसे मैं सर्च करता हूँ एस बी I contact number या फिर S B I helpline number, तो डायरेक्ट मुझे यहाँ पर हेल्पलाइन ही नंबर जानना है, मुझे और भी इसके बारे में कुछ जाना नहीं है। तो देखो हेल्पलाइन नंबर आ जाता है, तो ये हो जाता है नेविगेशनल कीवर्ड। और उसके बाद होता है कमर्शियल में। अब कमर्शियल में क्या होता है ना कि जो भी चीज़ें होती है जैसे बेस्ट ड्रोन हो गया, उसके बाद स्टार बार्स पोस्टर हो गया, कोई भी चीज़ हो जाती है जो कमर्शियल लोग सर्च ही कर रहे हैं तो कमर्शियल कीवर्ड में काउंट होता है और कमर्शियल इन्फॉर्मेशन में काउंट होती है। अब देखो इसी चीज़ को इन्होंने रिपोर्ट में ना काफ़ी अच्छे से एक रियल लाइफ एग्जाम्पल से आपको एक चीज़ समझाया है कि जैसे एक आर्टिकल लिखने वाले थे सी आर ओ टेक्निक के बारे में, सी आर ओ ध्यान से रेट ऑप्टिमाइजेशन, अब इसके बारे में इन्होंने लिखना चाहते हैं। इन्होंने एक सी आर ओ टेक्निक ए इन्होंने एक कीवर्ड ढूंढा, ठीक है। अब इस पर वही वर्क करना स्टार्ट कर दिए, लेकिन वर्क करते करते देखो इन्होंने यहाँ पर खुद दिखाया, गूगल एनालिटिक्स का रिपोर्ट भी दिखाया है, गूगल एनालिटिक्स का स्क्रीनशॉट भी दिखाया है कि इस तरीके से आर्टिकल डाल दिए, rate optimization technique the complete list ये इन्होंने यहाँ पर डाल रखा है। अब देखो क्या हुआ ना, कुछ दिन तक इन्होंने यहाँ पर ट्रैफिक अच्छा खासा गेन किया, लेकिन ये बताया कि गूगल तो इसको फिगर आउट ही नहीं कर रहा है, क्योंकि गूगल को चाहिए conversion rate optimization did not Gantt, मतलब ये चाहिए, ये चीज़ नहीं चाहिए, मतलब गेंट नहीं, गेंट लिस्ट नहीं चाहिए। तो भाई ये चीज़ को कीवर्ड से हटाना पड़ेगा, यानी कि आप समझ नहीं, अभी भी नहीं समझ पा रहे हो तो सिर्फ गूगल को ये चाहिए था, ठीक है, और गेंट लिस्ट नहीं चाहिए था। तो इसके इसके कारण क्या हुआ कि ये देखो गूगल एनालिटिक्स में भी बताया है कि इसका ट्रैफिक डाउन होते गया। देखो कन्वर्जन रेट ऑप्टिमाइजेशन इसको चाहिए था, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर गेंट लिस्ट नहीं चाहिए था, लेकिन इन्होंने गेंट लिस्ट भी उन्होंने उसमें ऐड कर दिया था। अब इस तरीके से देखो जब भी यहाँ पर गूगल को पता चला तो गूगल इसका सर्चिंग रैंकिंग डाउन करने लगा, और ये इन्होंने गूगल एनालिटिक्स में दिखाया है क्योंकि आप गलत कीवर्ड पर टारगेट कर दोगे तो लोग गलत यहाँ पर आपके पास आएंगे, आइडेंटिफाई कर जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि भाई आपकी आर्टिकल है जो रैंकिंग नहीं होने वाला है। इनको पता चल गया कि भाई देखो ये जो यहाँ पर आर्टिकल डाले हैं वो तो रैंकिंग नहीं कर रहा है, गूगल इसको डाउन करने जा रहा है। तो इसने आर्टिकल को फिर से डिसाइड किया और भाई गूगल का जो सर्च इंटेंट था, लोगों का सर्च करने का तरीका था, उसको चेंज कर दिया। अब यहाँ पर इन्होंने आर्टिकल को अपडेट किया और कन्वर्जन रेट ऑप्टिमाइजेशन सिर्फ रहने दिया बस, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही कर दिया उसका जो गूगल में लोग और क्या क्या सर्च कर रहे थे, लोग सर्च कर रहे थे देखोगे तो इन्होंने ये सब चीज़ों के बारे में भी जानना चाहते हैं, इसके ही बारे में। जैसे कन्वर्जन रेट ऑप्टिमाइजेशन के अंदर में ये definition of C R O actual, उसके बाद description of how to C R O works, Example of C R O in action, tips of getting started, ये सब चीज़ों को भी गूगल पर सर्च किया जा रहा था लोगों के द्वारा। तो ये सब चीज़ों को इन्होंने अपने आर्टिकल में इंक्लूड किया है। गाइस यहाँ पर देखोगे सेकंड टाइम इन्होंने देखा कि भाई इस कीवर्ड पर बहुत सारे लोगों रैंक कर रहे हैं, स्टफिंग कर रहे हैं और कंटेंट कंटेंट है ये साइट के रैंकिंग में है ही नहीं, आर्टिकल है ही नहीं। तो ज़्यादातर जो गेंट बिगनर गाइड है, ये वाला जो कीवर्ड है वो कीवर्ड को फिर से इन्होंने वर्क करना स्टार्ट कर दिया और ये जो आर्टिकल है ये आर्टिकल को टर्न कर दिया conversion rate optimization the define definitive guide. इसके अंदर में इन्होंने आर्टिकल का टाइटल चेंज कर दिया, इस कीवर्ड को इन्होंने टारगेट करना शुरू कर दिया। और देखो इन्होंने ये बताया है कि जैसे ही ये इन्होंने किया है कीवर्ड का इंटेंट को बदला है तो 214% मोर ट्रैफिक गया है पहले के मुकाबले, का ट्रैफिक ऑटोमेटिक बूस्ट हो गया और इन्होंने ये चीज़ को यहाँ पर फाइंड आउट किया है। उसके बाद इन्होंने ये बताया कि अगर आप साइट को नंबर ऑफ पीपल बहुत सारे लोगों के साथ दिखाना चाहते हो, रैंकिंग कराना चाहते हो, वो बेसिकली बात है कि गूगल की इंटेंट को समझना पड़ेगा और गूगल क्या बोल रहा है, क्या क्या लोग गूगल पर जाकर सर्च कर रहे हैं, उस चीज़ को देखना पड़ेगा और उस पर अपने आर्टिकल के अंदर में इंक्लूडेड करना पड़ेगा। जैसे मैं बता देता हूँ, एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ, सारा चीज़ ये जो फोर्थ पॉइंट है ना पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोगों को, तब समझ में आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर सर्च किया हूँ, अब मैं सर्च कर top SEO company in Delhi. अब जैसे मैंने सर्च किया तो मुझे सिर्फ टॉप चाहिए, ठीक है। अब टॉप चाहिए तो मुझे तो सिर्फ जितना भी टॉप का लिस्ट है वो निकल जाएगा। अब गूगल का मुझे इंटेंट है ना कि एसईओ सर्विस नहीं चाहिए, मुझे हमारा कीवर्ड का इंटेंट चेंज हो गया और लोग इसके बारे में क्या क्या सर्च कर रहे हैं वो भी चीज़ पता चल जाएगा। तो देखो पूरी चीज़ों को चेंज हो चुका है। Best SEO service company in India, ये देखो सेमरस का रिपोर्ट आ चुका है, SEO service company in India, ये देखोगे तो फोर we India का रिपोर्ट आ चुका है, यानी कि पूरी चीज़ हमारा कीवर्ड का इंटेंट चेंज हो चुका है। अब देखो इसके अंदर में और क्या क्या लोग जानना चाहते हैं तो इस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपको एक गूगल खुद से सजेशन देता है कि भाई इसके अलावा ना जो best SEO company in India, ये तो सर्च लोग करना ही चाहते हैं, लेकिन इसके अलावा ये भी सर्च करना है professional SEO company in India, ये भी लोग सर्च कर रहे हैं, top ten SEO expert in India ये भी सर्च कर रहे हैं, top SEO company in India ये भी सर्च कर रहे हैं, टॉप एसईओ कंपनी, पूरी चीज़ों को, ये सब चीज़ों को भी गूगल सर्च कर रहे हैं लोग यहाँ पर। तो ये सब कीवर्ड का इंटेंट हो गया है, यानी कि लोग अलग अलग तरीके से इसको सर्च कर रहे हैं और ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं भी देखता हूँ, ज़्यादातर यहाँ ऐड करता हूँ और ये जो पीपल एल्सो आस्क वाला है ये भी कीवर्ड का इंटेंट हो जाता है। लोग अपने अपने तरीके से सर्च करना है, जैसे मैंने सर्च किया है best SEO company in India, लोग ये भी सर्च कर सकते हैं बेस्ट एसईओ कंपनी 2024, तो ये भी चीज़ कीवर्ड का इंटेंट हो जाता है और इस चीज़ को सबसे ज़्यादा लोगों को समझने में दिक्कत हो जाती है, सबसे ज़्यादा समय यहीं पे होता है, क्योंकि गूगल का पूरा इंटेंट नहीं आपको समझ में आएगा तब तक आपको रैंकिंग नहीं मिलने वाली है। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। मैंने दो पॉइंट और कवर कर लिया है, मैंने यहाँ पर चार स्टेप फॉलो कर लिया हूँ। नंबर वन स्टेप से नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट चेक करो, मैं पूरा डिटेल में बता रहा हूँ और आगे आने वाला वीडियो में बताऊंगा।
कि और भी क्या क्या चीज़ें हो जाती है, जैसे बाउंस रेट के बारे में बताऊंगा, उसके बाद क्वालिटी कंटेंट के बारे में बताऊंगा। मैं चाहता हूं कि पूरे चीज़ को डिटेल में कवर करूं। वो बेसिकली बात है कि फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट है तो लोग देखना नहीं पसंद करेंगे, लोगों को सिर्फ एडसेंस एडसेंस चाहिए भाई, लोगों को सिर्फ रैंकिंग कराना चाहिए। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो अगर आप लाइफ में मिसिंग कर रहे हो, वो कभी भी आप यहाँ सर्च इंजन में ऑप्टिमाइजेशन रैंकिंग नहीं करा पाओगे और एक बार ब्लॉगिंग में आकर आप सक्सेस नहीं हो पाओगे, ब्लॉगिंग में आप नीचे ही आ जाओगे। पसंद वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करो और जो भी दिक्कत हो तो मुझे इंस्टाग्राम पर बता सकते हो, कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हो। थर्ड और फोर्थ पार्ट मैं बहुत जल्दी लाने वाला हूँ और जो भी अभी तक नहीं देखे हैं, how to rank वाला प्लेलिस्ट है मेरे चैनल पर जाओ, गूगल में रैंकिंग कैसे करते हैं 2024 के अंदर मैं बहुत धमाकेदार प्लेलिस्ट में बना रहा हूँ, पूरे इन्फॉर्मेशन के साथ दिखा रहा हूँ और आपको प्रैक्टिकल भी दिखा रहा हूँ ताकि हर चीज़ आपको क्रिस्टल क्लियर होते जाए, दिमाग में एक भी चीज़ों को कन्फ्यूजन ना हो इस बारे में कि भाई हमें गूगल में रैंकिंग करने के लिए क्या क्या करने की जरूरत है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।